सरहदी बार्मेर में पुलिस ने सरस्दूत के पारलर से नशे के कारोबार करने वाले को अपनी गिरफ्त मिलिया है गिरफ्तार सक्स से गांचा बरामत भी किया गया है बारमेर कोतवाली पुलिस ने बारमेर शहर के बीचों बीच रेलवे स्टेशन के पास छाप इमारी की कारवाई की सरहदी बारमेर में पुलिस ने सरस दूद के पालर पर नशे के कारोबार को करने वाले को अपनी गिर्फत मिलिया है गिरपता सक्ष से गांजा भी बरामत किया गया है मुखबिर की इतला पर बारमीर कोतवाली पुलिस ने बारमीर शहर के बीचोबीच रेलिय एस्टेस्सिन के पास छापे मारी की कारवाई की पुलिस ने सरस दूद के बूत के कैबिन पर छाप अमारती हुई गांजे की पुडिया, शिगार, स्मोकिंग पाइप और गांजा पिलाने के पात्र को भी बरामत किया है शहर के बीचोबीच पुलिस की इस कारवाई से नशे का कारवार करने वालों में हरकम मजगया शहर के मुके सड़क पर 24 घंटे पुलिस, यतार्ट पुलिस, हॉम गार्ड, जी आरपी, वारपी अपतैनात रहती है फिर भी खुले आम नशे का कारूबार चल रहा था जो की पुलिस की कारे प्रणाली पर सवाल या निशान खड़ा करता है वहीं बार में पुलिस अदिक सगा आनन सर्मा के मताबित मुक्यूबीर की इतला पर बार में कोटवाली के थानादीकारी राम परताप सिंग ने जो दूद की डेरी है वो व्यक्ति कुछ गांजा जो है अपने पास रखता है जिसको वो चोरीची पे बेजता है इस पर ऐसे चो कोतवाली द्वारा मात अभिश दी गई तो कुछ सिगरेट के पैकेटों में कुछ पुडिये में छुपा कर के गांजा रखा हो मिला बहुत चोटे चोटे चुप जाते तो अभी एक अभियान चला कर ऐसे चोटे जो हैं इनको विशेस तोर पर टार्गेट करें एक तरफ जहां देश भर में युगाओं में चरस और गांजे के हुका बार के जरिये बढ़ते नशे के खिलाख पुलीस अपना भियान चलाए हुई है वहीं सरहदी बार मेर में जिला मुख्याले पर शहर के हरदे इस्तल रेलवे सेस्टन पर इस तरह के नशे का बिकना वाकाई चोकाने वाला है बहराल शहर कोत्वाली की बार मेर पुलीस आनन शर्मा के निर्देशों पर की गई कारवाई ऐसे नशे के कारवारियों पर हरकम और सवालिया निशान खड़ा जरूर कर गई है